अब मौसम बदलने का कोई डर नहीं।
शादी से पहले शादी से पहले सोचा तो था, इधर उधर दिल इधर उधर दिल होता तो था। शादी से पहले शादी से पहले सोचा तो था, इधर उधर दिल इधर उधर दिल होता तो था। कहीं छिन जाए ना आजादी, फिर खिले ना सपनों की बातें। एक रिश्ते में बंध कर लेकिन जोड़ लिए मैंने सब बंधन। कभी छूटे ना Piya Ka Aangan, कभी छूटे ना Piya Ka Aangan. वक्त चला कर देख ले पत्थर, तोड़ ना पाएगा ये दर्पण। कभी छूटे ना Piya Ka Aangan, कभी छूटे ना Piya Ka Aangan.
चल रहा हूं मैं चल, पर जो मैं बोल रहा हूं ना वो बिल्कुल सच बोल रहा हूं। क्यों स्वाति जी? हम्म?
सर आपने कुछ बताया नहीं कि उदय डबराल के साथ क्या हुआ था? सर कहीं आपको पहले से तो सब पता नहीं था? लेकिन सर कुछ भी हो बात तो फिर भी वहीं की वहीं है। बंगले की नीलामी हुई नहीं, उनकी इज्जत चली गई, ऐसे कैसे हो सकता है सर?
देखो बडोनी से यूं समझो कि अगर खाना बहुत गर्म हो और उसे जल्दी जल्दी खा लिया जाए तो मुंह जल जाता है।
सर गरम खाना, बंगले की नीलामी, इज्जत जाना या फिर जुबान का जल जाना, सर बात कुछ समझ में नहीं आई।
बडोनी, पेशेंस, धीरज धरो धीरज। Patience is the name of the game. वक्त के साथ सारी बातें साफ हो जाएंगी। फिलहाल तो बस तुम इतना समझो कि मैं आज बहुत दिनों के बाद बहुत खुश हुआ हूं, बहुत खुश।
गुड सर, सर ये तो अच्छी बात है कि आप खुश हैं, लेकिन सर कल तक आप उदय डबराल की बर्बादी से खुश थे और आज वो बच गया तब आप खुश हैं। सर कहीं आपने तो उनको नहीं बचाया? लेकिन आप उनको क्यों बचाएंगे?
बात यह है बडोनी कि मैंने एक तीर से दो बड़े शिकार किए हैं।
सर आप क्या कह रहे हैं, एक तीर दो निशाना, कुछ सर समझ में नहीं आ रही बात। क्या
तुम समझोगे भी नहीं।
तू ये समझता है कि हम तेरी बात को मान लेंगे जिसने हमारे विश्वास को छला, सीधे साधे लोगों को अपनी बदनीयती का शिकार बनाया? हम उसकी बात को मान लेंगे जिसने सिर्फ अपने फायदे के लिए हमारे इस परिवार को निशाना बनाया?
ये जो सीधी साधी सती सावित्री बनकर आपके घर में बैठी हुई है।
दोबारा स्वाति की तरफ उंगली उठाई ना, हाथ तोड़ दूंगा तेरे मैं।
श्लोक, छोड़ दो इसे। तुम ये कहना चाह रहे हो कि जो मक्कारी तुम कर रहे हो वो हमारी मासूम बहू कर रही थी?
हाँ सर, तो आपने मुझे इस घर से धक्के मारकर इसलिए निकाला था क्योंकि मैं शेरावत का आदमी था। हुँ? पर आपकी ये बहू, ये इसका तो शेरावत के घर तब से आना जाना है जब मैं शेरावत को जानता भी नहीं था। हाँ, बड़ी वफादार है शेरावत की, बल्कि इसने तो शादी भी इसलिए की है, इस घर की बहू इसलिए बनी है कि ये आपको बर्बाद कर सके। समीर से इसकी शादी एक झूठ था, और वो बंसल जो आपकी मदद कर रहा है ना, वो इसलिए मदद नहीं किया, इसलिए दोस्ती के गीत नहीं गाए कि वो आप उसके दोस्त हैं, बल्कि इसलिए कि शेरावत ने उसे ये करने के लिए कहा, वो भी आपकी बहू के कहने पर। हम्म इसने शेरावत के सामने आपकी इज्जत की भीख मांगी। अब सोचने वाली बात यह है, वो शेरावत जो हमेशा आपको बर्बाद करने की सोच रहा था, आखिर आपकी बहू ने ऐसा क्या कहा या ऐसा क्या किया कि वो आपकी मदद कर बैठा?
बकवास कर ली तूने। एक और सेकंड यहां रहा तो तेरा मुंह तोड़ दूंगा मैं। जाओ।
बड़ी गर्मी है खून में, हम्म बहुत गर्मी है। तो पूछना, पूछ अपनी बीवी से कि उसने ऐसा क्या किया। हम्म खैर, मुझे जो कहना था मैंने कह दिया, आगे आप लोगों की मर्जी।
स्वाति, तुम्हारा इस तरह से नजरें चुराना ये साबित करता है कि विक्की की बातों में सच्चाई है, लेकिन मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूं। मैं सिर्फ इतना जानना चाहता हूं कि जो कुछ भी उसने कहा क्या वो सच है? स्वाति, मैंने पूछा हां या ना?
टीना चल फटाफट ये दूध पियो।
माँ मुझे दूध नहीं पीना।
टीना ऐसे कैसे चलेगा? ना ठीक से कुछ खाती है ना ठीक से नींद भर सोती है। अरे ऐसे तो बीमार हो जाएगी। फटाफट दूध पियो।
मैं बता रही हूँ ना, मुझे अभी नहीं पीना। आप रख दो वहीं पे, मैं बाद में पी लूंगी।
टीना अब भी मेरे सामने दूध पियो।
खुश?
That's like a good girl.
Christy, तुमने फिर उस लड़के से बात की?
आपको किसने हक दिया मेरा मोबाइल चेक करने के?
ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है।
मैं आपके कोई फालतू सवाल के जवाब भी नहीं देना चाहती।
मेरा सवाल फालतू नहीं है क्रिस्टी, बल्कि जो कुछ तुम कर रही हो वो सब फालतू है। Why don't you understand? अरे जो चीज तुम्हें मिल ही नहीं सकती, क्यों भाग रही हो उसके पीछे? क्या समझती हो तुम? तुम्हें इस हालत में देखकर हमें खुशियां मिलती?
तो आपको किसने कहा मेरी ये हालत देखने के लिए?
टीना, टीना ऐसी बातें नहीं करते बेटा। अगर माँ बाप ही अपने बच्चों का ख्याल नहीं रखेंगे तो कौन रखेगा? तुम इस तरह क्यों बात करती हो बेटा? इतना पढ़ी लिखी होने के बाद भी ऐसी बातें।
मॉम प्लीज, आपको ही पता है कि पढ़ाई और प्यार दोनों एक चीज नहीं है। पढ़ाई करके इंसान को समाज में जगह मिलता है और प्यार, प्यार उसी इंसान को जीना सिखाता है।
तू जीना सीख बेटा, हम भी तो यही चाहते हैं।
मॉम, जिस दिन मेरा प्यार मेरे पास होगा मैं जीना सीख जाऊंगी।
किस प्यार की बात कर रही है तू? वही प्यार जिसने तुझे समझा ही नहीं। अरे ऐसे प्यार के लिए तो अपनी जिंदगी दांव पे लगा देगी, अपना फ्यूचर बर्बाद कर देगी।
मैं आप दोनों के पैर पड़ती हूँ। मैं क्या कर रही हूँ, उसमें क्या सही है क्या गलत है, मुझे उसकी समझ है। प्लीज आप लोग मुझे मत समझाओ।
टीना, टीना सुनो बेटा। विक्टर, विक्टर, ये लड़की अब हमारे कंट्रोल से बाहर है। ओह गॉड, क्या होगा इस लड़की का?
होता है प्यार में ऐसा ही होता है, जब दिल टूट जाता है तो दर्द होता है, और उस दर्द से निकलने का सिर्फ एक ही तरीका है कि इस दिल को कहीं और जोड़ दिया जाए। एगी, मैं आज ही यू एस फोन करता हूं अपने दोस्त रॉबिन डिमेलो को।
नहीं हो रहा कि इतनी भोली शक्ल के पीछे इतना चालबाज चेहरा छिपा हुआ है। तुम इतने दिनों से इस घर में हो और हम तुम्हारे इस चेहरे को पहचान ही नहीं पाए। समीर के साथ झूठी शादी का नाटक किया, हमारी भावनाओं के साथ इतना गंदा मजाक किया तुमने, जबकि तुम्हें इस घर में एक बेटी से बढ़कर मान सम्मान मिला, फिर भी तुम्हारी इंसानियत नहीं जागी।
उदय भैया, संभालो अपने आप को। हम शायद अब भी अंधेरे में, बिना सच्चाई जाने किसी पर इल्जाम लगाना ठीक नहीं।
अब कोई अंधेरा बाकी नहीं रह गया। इतनी बेबाकी से वो सब कुछ इसके सामने कह गया। अगर वो झूठा होता तो ये खामोश रहती। क्यों नहीं सबके सामने उसने कहा कि ये झूठा है? अपनी ही किस्मत खराब है जो हम इस मासूम चेहरे के पीछे छिपे हुए शैतान को पहचान नहीं सके। इससे बड़ा सबूत और क्या चाहिए कि ये हमारे सबसे बड़े दुश्मन के साथ मिलकर हमारी इज्जत का सौदा करके आ गई।
वो शेरावत इसी मौके की तलाश में था और आज ये उसे पूरा मौका देकर आई है। बताओ, शेरावत के साथ मिलकर अब कौन सी चाल चल रही हो हमारे खिलाफ? इस घर को बचाकर कौन सी साजिश रच रही हो हमारे खिलाफ? देखा दीदी, कितनी शातिर लड़की है ये। अब भी कुछ नहीं कहना चाहती और ना ही बताना चाहती। दूर हो जाओ मेरी नजरों से।
क्यों ना थोड़ा टाइम पास कर लिया जाए।
हेलो।
हाँ बाबूजी नमस्कार, मैं टिल्लू बोल रहा था।
विकास पोखरियाल उर्फ विकी बजाज। कौवा कितना भी नहा ले वो हंस नहीं बन सकता। अब मैं तेरी शक्ल ही नहीं, मैं तेरी आवाज भी पहचानने लगा हूं।
क्या बात है बाबूजी, मुझे तो लगा था आपकी याददाश्त ये बीमारी और बुढ़ापे में कमजोर हो गई है, पर आपको मेरी आवाज अब भी याद है? हाँ?
तो गलत था। मेरी याददाश्त कितनी भी कमजोर क्यों ना हो जाए, लेकिन मैं तुझ जैसे कमीने आदमी को कभी नहीं भूल सकता।
इतना खास हूं मैं आपके लिए।
तूने तो मेरी बेटी का घर बर्बाद करने की कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन ईश्वर की कृपा देख सब ठीक हो गया है।
क्या बात है, आपको ईश्वर पर इतना भरोसा है, पर हो सकता है कि ईश्वर फिर कोई नया इम्तिहान ले रहा हो अपनी बेटी के लिए।
भगवान ने मेरी बेटी की जितनी परीक्षा लेनी थी ले ली, लेकिन पापी तू अपनी सोच, जब वो तेरे एक एक पाप की तुझे सजा देगा तो तेरा क्या होगा?
एक बात कहूं, तूने एक सज्जन आदमी का दिल दुखाया है। भगवान तुझे जितनी भी सजा देगा उतनी ही कम है।
इतने भी बद्दुआ मत दो, कहीं ऐसा ना हो कि एक आध बद्दुआ तुम्हारी बेटी के घर तक पहुंचे।
तुझे शायद पता नहीं है कि बद्दुआएं अच्छे आदमी को नहीं, तुझ जैसे पापी लोगों को लगती है। तूने तो बहुत बुरा चाहा ना मेरी बेटी का। देख सब कुछ अच्छा हो गया, उसका घर तो नीलाम होने से बच गया है।
बाबूजी, बंगला नीलाम होने से बचा है, घर उजड़ने से नहीं बचा है।
तुझे क्या लगता है मैं तेरी बात का विश्वास कर लूंगा?
विश्वास तो आपको करना पड़ेगा बाबूजी, क्योंकि आपको तो पता है मैं फोन करके आपको अच्छी खबर तो नहीं सुनाऊं। यकीन ना हो तो चले जाइए, जाकर देख लीजिए अपनी बेटी के ससुराल में वो किस तरह से खून के आंसू बहा। ओके?
ये मूर्ति मैंने श्लोक के लिए ली थी और आज तुम्हारे पास है, यानी श्लोक के पास है। तुम्हारी और श्लोक की जोड़ी भगवान ने पहले से ही तय कर रखी थी, बस हम ही नहीं समझ पा रहे थे।
अब तुम्हें भी कोई सवाल पूछने है क्या?
मुझे?
मुझे कुछ नहीं पूछना, मुझे ना कोई सवाल पूछना है ना कोई जवाब चाहिए। आप पे विश्वास है मुझे। मैं जानता हूं, मैं जानता हूं आज जो कुछ भी हुआ उसका उसका सच वो नहीं जो डैड ने देखा। सच का चेहरा तो कुछ और ही है, पर मैं आपसे पूछ के आपका अपमान नहीं करूंगा। आप पे इतना भरोसा है मुझे। मुझे ये भी पता है आप जो कुछ भी करेंगी अच्छा ही करेंगी। कोई माने ना माने, मैं मानता हूं।
अब इन सब बातों में रखा ही क्या, जो होना था वो तो हो चुका। इस घर के साथ मेरे रिश्ते की बस नहीं उम्र थी।
इस घर के साथ जो भी रिश्ता हो, हमारा रिश्ता तो अटूट है ना। मैं आपके साथ था, आपके साथ हूं और हमेशा आपके साथ रहूंगा।
बच्चों जैसी बातें मत करो। क्यों अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे हो? छोड़ दो मुझे अपने हाथ पर।
सबको हिम्मत देने वाली आज खुद टूट गई। क्यों? मैंने क्या इसीलिए आपका हाथ थामा था कि जब आप पर कोई बुरा वक्त आए मैं आपका साथ छोड़ दूं? क्या हमारा रिश्ता इतना कमजोर है कि एक हवा के झोंके से बिखर जाएगा?
श्लोक, मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तुम्हें इस घर के लोगों की नाराजगी झेलनी पड़े।
वक्त आने पर सबको समझा देंगे।
अब वो वक्त कभी नहीं आएगा। अगर किसी एक की वजह से घर में अशांति हो तो उस अकेले को वहां से हट जाना चाहिए। और जाने अनजाने में मैंने इस घर की शांति को भंग किया है।